आप किसी के दिल का दर्द तो कम नहीं कर सकते हैं, लेकिन घुटनों का दर्द तो कम कर सकते हैं। हर दर्द को करे नाकाम डी मार्क ऑर्थोबाम।
नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका दिव्य ऋषि आरोग्यम संस्थान में। मैं हूं आपका अपना डॉक्टर आशीष रतूड़ी। दोस्तों, आजकल के मौसम में पेशेंट्स गले में खराश और दर्द रहना, पानी और खाना निगलने में गला दर्द करना, गले में जलन रहना और टॉन्सिल्स के सूज जाने जैसी प्रॉब्लम्स बहुत लेकर आ रहे हैं। तो मैंने सोचा क्यों ना आप लोगों को भी ऐसी कंडीशंस में यूजफुल होम रेमेडीज के बारे में बताऊं। तो आज का हमारा टॉपिक रहेगा sore throat, या इसे आम भाषा में बोलें तो गले का पकना। सबसे पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर प्रेस करें ताकि न्यू वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। दोस्तों, Sore Throat बहुत कॉमन रीजन है इस मौसम में लोगों का डॉक्टर के पास जाने का, और टॉप रीजन है कि आपके फैमिली डॉक्टर आपको एंटीबायोटिक प्रिस्क्राइब करें, पर एंटीबायोटिक के साइड इफेक्ट्स तो हम सभी जानते हैं। और यहाँ सबसे इंपॉर्टेंट बात जो आपको जाननी चाहिए वो यह है कि 80% केसेस में sore throat का कारण वायरल इन्फेक्शन होता है, जबकि एंटीबायोटिक तो बैक्टीरिया के अगेंस्ट काम करती है। कुछ समझे आप? तो सबसे पहले देखें इसके कारणों को। तो वायरल इन्फेक्शंस के अलावा group A streptococcus bacteria, dust, धुआं, पोलन आदि से एलर्जी, डिहाइड्रेशन, सर्दियों की कोल्ड ड्राई विंड्स, बार-बार एसिड का गले में आना और तेज बोलना या ज्यादा चिल्लाना जिससे कि गले की मसल्स पे स्ट्रेस पड़े, इन सभी से sore throat होता है। बेस्ड की यह बीमारी गले के किस पार्ट को इफेक्ट कर रही है, इसे हम तीन पार्ट्स में डिवाइड कर सकते हैं। एक फेरिंजाइटिस, दूसरा टॉन्सिलाइटिस और तीसरा लेरिंजाइटिस। इन बीमारियों के बारे में मैं डिटेल में आपको बाद की वीडियोस में बताऊंगा। AYURVEDA में बताए गए शारीरिक दोषों की बात करें तो यह बीमारी कफ और पित्त दोष की विकृति के कारण होती है, जिसकी वजह से गले में जलन और दर्द रहना और वहां सफेद रंग की कोटिंग दिखती है। अब बात करते हैं उन रेमेडीज के बारे में जिन्हें आप इस बीमारी में यूज कर सकते हैं, लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूं कि यहाँ हमारी अप्रोच क्या रहनी चाहिए। मोस्ट इंपॉर्टेंट, हमें अपनी इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग रखना है, क्योंकि इन्फेक्शन या एलर्जी कोई भी रीजन हो, अगर आपकी इम्यूनिटी स्ट्रॉन्ग है तो आपकी बॉडी इन सभी फॉरेन एजेंट से लड़ सकती है। दूसरा, अगर इन्फ्लेमेशन हो गया है तो उसको ठीक कैसे करना है, और तीसरा, ऐसी एक्टिविटी से बचना है जिनसे ये प्रॉब्लम बढ़ जाती है, इवन तब भी जब आप ठीक हो गए हों। तो सबसे पहले बात करते हैं गार्गल या गरारे की। एक गिलास गुनगुने पानी में एक चौथाई चम्मच हल्दी और आधा चम्मच नमक मिलाकर उससे गार्गल करें। AYURVEDA में नमक की प्रॉपर्टीज में मार्क विशोधन एक्शन बताया है, मतलब कि ये ट्रैक को क्लियर करने का काम करता है, और हल्दी अपने एंटी इंफ्लेमेटरी इफेक्ट से गले की सूजन को कम करने में बहुत हेल्प करती है। साथ ही इस गार्गल से गले की इनर लाइनिंग में हल्दी की कोटिंग बन जाती है और अपने प्रूवन एंटी माइक्रोबियल इफेक्ट से हल्दी हमें फर्दर इंफेक्शन से बचाती है।
सेकंड है मुलेठी। मुलेठी अपनी एविडेंट एंटी इंफ्लेमेटरी इफेक्ट से गले की सूजन और दर्द को कम करता है। और अगर आपको गले में बलगम जमने से हैवीनेस की बहुत प्रॉब्लम है तो यह कफ पिघलाकर हमें रिलीफ दिलाता है। इसके लिए आप मुलेठी के छोटे से पीस को टॉफी की तरह पाँच से दस मिनट तक चूसें। ऐसा आप दिन में तीन से चार बारी कर सकते हैं। थर्ड है हर्बल टी। इसे हर्बल डिकॉक्शन या काढ़ा भी बोलते हैं। पाँच से छह तुलसी के लीव्स, तीन साबुत काली मिर्च, एक इंच मुलेठी का टुकड़ा और एक पीस दालचीनी के टुकड़े को लेकर इसे चार कप पानी में उबालें और जब पानी एक कप रह जाए तो इसे छानकर इसमें एक चम्मच शहद मिलाकर इसे पिएं। इस काढ़े से फ्लेम मतलब बलगम हटेगा, एंटी इंफ्लेमेटरी इफेक्ट से सूजन और दर्द में आराम मिलेगा और इन नेचुरल हर्ब्स के एंटी माइक्रोबियल इफेक्ट से फर्दर इन्फेक्शन से बचाव होगा। इसको केवल एक एक कप सुबह शाम पिएं। नंबर चार, अपनी इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग रखने के लिए आप रात को सोते समय एक गिलास गर्म दूध में आधा चम्मच हल्दी मिलाकर पिएं। हल्दी में प्रेजेंट करक्यूमिनोइड्स का इम्यूनोमॉड्यूलेटरी इफेक्ट तो आज के टाइम पे पूरा वर्ल्ड ही जानता है और यही रीजन है कि इतनी वर्सेटाइल प्रॉपर्टीज की वजह से यूएसए और इंडिया के बीच हल्दी के पेटेंट राइट्स को लेकर बहुत टकराव चला था, जिसे इंडिया ने 2013 में फाइनली जीत भी लिया था। दोस्तों, साथ ही आपने बचना है आजकल की सर्द हवाओं से। सर्दियों की कोल्ड और ड्राई विंड से गले की टिश्यूज की लाइनिंग छिल जाती है, जिससे एक तो वहाँ इन्फ्लेमेशन होता है और दूसरा अफेक्टेड एरिया में इन्फेक्शन होने के चांस बढ़ जाते हैं। इसलिए आप जब भी बाहर निकलें तो गले में मफलर जरूर लगाएं। तो दोस्तों, ये थी Sore Throat मतलब गला पकने में हेल्पफुल कुछ होम रेमेडीज। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक करें और शेयर करें और इस पर कमेंट भी करें। इसके अलावा अगर आपको Sore Throat या किसी और बीमारी के बारे में कोई भी कंसल्टेशन चाहिए हो तो आप हमें दिए गए नंबर पर कॉल कर सकते हैं। तो जल्द ही मिलता हूं आपसे एक न्यू इंफॉर्मेटिव टॉपिक के साथ। तब तक स्वस्थ रहिए और खुश रहिए। धन्यवाद।
अरे शर्मा जी, ये बेफिक्री की उम्र में ये घुटनों का दर्द लिए क्या बैठे हैं आप?
हाँ, हर किसी की किस्मत आपके जैसी नहीं होती अनूप जी, जिनके घुटने भी ठीक और दिल भी मस्त।
अच्छा भाई, मैं आपके दिल का दर्द तो दूर कर नहीं सकता, लेकिन आपके घुटनों का दर्द दूर कर सकता हूं। यह है ऑर्थोबाम, इसे लगाइए और सारे दर्दों से छुटकारा पाइए। आप किसी के दिल का दर्द तो कम नहीं कर सकते हैं, लेकिन घुटनों का दर्द तो कम कर सकते हैं। हर दर्द को करे नाकाम डी मार्क ऑर्थोबाम।